हाल ही में शिवसेना सांसद संजय राउत ने अपने मुखपत्र सामना में कई बड़ी बड़ी बातें लिखी हैं। उन्होंने कई बड़े बड़े दावे किए हैं, जिनमें से पहला दावा उनका ये था कि सुशांत के पिता ने 2 शादियां की हैं। वहीं आपको बता दें, उन्होंने सिर्फ सुशांत के पिता के लिए बातें नहीं लिखी, उन्होंने अपने लेख में सुशांत की एक्स गर्लफ्रेंड ankita lokhande को भी इस मामले में घसीट लिया है। उन्होंने लिखा है कि सुशांत की जिंदगी में 2 लड़कियां आई थी, पहली ankita lokhande और दूसरी Rhea chakraborty. अंकिता ने तो सुशांत को छोड़ दिया था जब सुशांत को उनकी सबसे ज्यादा जरूरत थी, लेकिन जिस रिया पर अभी आरोप लगाए जा रहे हैं वो उनके साथ हमेशा से थी। संजय राउत ने मांग कर दी है कि इस बात पर भी जांच होनी चाहिए कि आखिर क्यों सुशांत और अंकिता अलग हुए थे। ऐसा क्या हुआ था कि अंकिता ने सुशांत को छोड़ दिया। ये सवाल संजय राउत ने अपने लेख में कई बार उठाया है कि आखिर क्या वजह थी जो अंकिता ने सुशांत को छोड़ दिया। और जिस रेहा पर इतने इल्जाम लगाए जा रहे हैं वो सुशांत के साथ तब तब खड़ी थी जब जब सुशांत को उनकी जरूरत थी, जब जब सुशांत मानसिक तनाव से जूझ रहे थे तब रेहा ही थी जो उनके साथ खड़े थी। ना ही सुशांत का परिवार था, ना ही ankita lokhande थी। ankita lokhande ने तो उनको काफी पहले छोड़ दिया था और ऐसी क्या वजह थी जो उन्होंने 6 साल का रिलेशनशिप इतनी आसानी से तोड़ दिया था। वहीं आपको ये भी बता दें कि जब अंकिता सुशांत का ब्रेकअप हुआ था तो सूत्रों की माने तो सुशांत ने अंकिता से ब्रेकअप किया था, ना कि अंकिता ने सुशांत से। सुशांत ने अंकिता से इसलिए ब्रेकअप किया था क्योंकि नेपोटिज्म के चलते उनके कानों में ये बातें डाली जाती थी कि क्या वो एक tv एक्ट्रेस के साथ रिलेशनशिप में रहेंगे और कब तक। अगर उन्हें अपना इंडस्ट्री में नाम बनाना है तो उन्हें अपना सब कुछ बदलना होगा। ऐसी खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहें next9Life reports और मैं हूं आपके साथ सादिका कौर।